So now we can distinguish between solid, liquid and gases. जो आप सब लोगों ने अभी डिस्कस किया वो एकदम करेक्ट है। अगर हम इसको डिस्टिंग्विश करते हैं ऑन द बेसिस, आप solid, liquid and gases can all diffuse in liquids, is it true और फॉल्स? क्या liquid में Solids डिफ्यूज हो सकते हैं? शुगर है ना, क्या liquid में liquid डिसॉल्व हो सकते हैं? इंक, क्या liquid में Gases डिफ्यूज हो सकती हैं? हाँ ठीक है, इमिसिबल भी हो सकते हैं, मिसिबल भी हो सकते हैं, लेकिन कुछ Liquids तो हो सकते हैं ना, तो they have, they can, ठीक है। Rate of diffusion in liquids are higher than in solids, है ना। Solid solid में भी डिफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन रेट ऑफ डिफ्यूजन किसमें ज्यादा होगा? Solid का liquid के अंदर एज कंपेयर टू solid का solid के अंदर, ठीक है, ओके। और Temperature बढ़ा देंगे तो rate of diffusion will increase, Temperature बढ़ा देंगे तो rate of diffusion will increase, ठीक है। This is because in liquid state particles can move freely and have greater space between each other as compared to particles in solid state. Okay, next difference लिखना है, ठीक है, Shape के बेसिस पे, ठीक है, जिससे पूछते जाएँगे वो बताता जाएगा। सानिध्य, solid की डेफिनेट Shape होती है या कोई डेफिनेट Shape नहीं होती? डेफिनेट Shape होती है। Liquids की नहीं होती, they take the shape of the container. और Gases की डेफिनेट Shape नहीं होती, they take the common, common नहीं, सबके डिफरेंसेस, जैसे आपने solid लिखा, liquid लिखा, Gases लिखा, उसका जो Shape वाला पॉइंट है वो इसमें हमें लिख देना है सब में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगी, they have fix shape, they do not have fix shape and they do not have fix shape. इसको आपको जो बेसिकली आज जो लिखना चाहिए था वो इसी तरीके से कुछ लिखते तो आपका कल का पूरा लेक्चर समराइज हो जाता। समझ आ रही है बात? हाँ हाँ। Volume बताइए आप। हम्म हम्म फिक्स्ड, Liquids फिक्स्ड और Gases नॉट फिक्स्ड, ठीक है। Interparticular forces, Riya, interparticular forces, interparticular intermolecular forces, ठीक है। फोर्सेस सबसे स्ट्रांग किसमें होती है, Solids में या Gases में? Solids में। Solids में स्ट्रॉन्गेस्ट, वीकर, वीकेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे very strong, moderate and very weak, ठीक है। नेक्स्ट स्पेसेस, लावण्या, स्पेसेस कम होती है, ज्यादा, सबसे ज्यादा, तो यहाँ पे very little, moderate and far apart, ठीक है, ओके।
Fluidity next आप, solids can not flow, liquids can flow and gases can flow very easily, इसीलिए इनको क्या बोलते हैं हम? फ्लूइड्स बोलते हैं, करेक्ट, सही हो ना? Compressibility, incompressible, incompressible and compressible, है ना, ये भी दोनों इनकम्प्रेसिबल होते हैं। कल आपको बताया था ना कि Liquids भी are highly incompressible, ideal liquids are highly incompressible और gases are highly compressible. Exactly, yes yes. Liquids को, Liquids की Volume फिक्स होती है, जिस चीज की Volume फिक्स है अगर हम उस पर प्रेशर भी अप्लाई करेंगे तो उसके पार्टिकल्स और क्लोज नहीं आ पाएँगे, जिसकी वजह से वो और कंप्रेस नहीं हो सकता। फॉर एग्जाम, जब कंप्रेस नहीं हो सकता तो इसका एग्जाम्पल नहीं दे सकते, जो कंप्रेस हो सकता है उसका एग्जाम्पल देते हैं। फॉर एग्जाम्पल Gases हैं, है ना, गैस अगर हम उसमें फिल करते हैं एक इंजेक्शन में, सिरिंज में, ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम सिरिंज को प्रेस करेंगे तो हम प्रेस कर पाएँगे ना उसके प्लंजर को, वेयर एज अगर उसके अंदर liquid मेडिसिन लगा रख देंगे तो उसके बाद प्रेस करेंगे तो प्रेस नहीं कर पाएँगे, अगर प्रेस करेंगे तो आगे से मेडिसिन निकलेगी ही निकलेगी, ठीक है। तो यहाँ पे they are incompressible and they are compressible, ठीक। गैस, गैस अगर हम आगे से प्लंजर क्लोज कर देंगे उसका, है ना, तो फिर नहीं निकलेगी और एक काफी लिमिट तक प्रेस हो जाएगी। यस,
तो उनको हटा के सिर्फ खुली स्पेस है और
पार्टिकल्स के बीच में ओपन स्पेस है, स्पेस है। मतलब ये आपने एक बहुत ही ज्यादा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछा है, जो कि एक थ्योरी है पूरी की पूरी, जिसको हम बोलते हैं काइनेटिक थ्योरी ऑफ Gases. उसमें यही बताया जाता है कि जो मॉलिक्यूल्स ऑफ Gases होते हैं वो बहुत छोटे होते हैं और दो मॉलिक्यूल्स के बीच में जो स्पेस होती है वो बहुत ज्यादा होती है, ठीक है, तो उसके बीच में स्पेस है, ठीक है, ठीक है। Ability to fill the container, ability to fill the container. Jatin आगे यहाँ आइए, हाँ हाँ बोल। Ability to fill the container, हाँ Solids में नहीं होती, Liquids में कंटेनर की Shape ले सकते हैं लेकिन फिल नहीं कर सकते उसको, है ना। अब ये liquid है, क्या ये पूरा फिल कर लिया इसने उसको, ठीक है, तो कंटेनर की Shape ले सकते हैं लेकिन फिल नहीं कर सकते, और Gases will fill the shape entire container. तो does not fill the container, does not fill the container and easily fills the container, ठीक है। Density, Jatin density तो सब में होती है, किसकी सबसे ज्यादा density होती है? Solids की सबसे ज्यादा density होती है, फिर Liquids, और सबसे कम density किसकी होती है? यस। अच्छा रिया, ये बताइए density होता क्या है? What is density? रिया? नहीं नहीं, कल भी तो बताया था density और Viscosity अलग अलग प्रॉपर्टीज है। Density घना और Viscosity गाढ़ा, सबकी density होती है और इन दोनों की Viscosity होती है। ठीक है, बोलिए density. रिया, हाँ बताइए, बताइए। Mass per unit volume, formula क्या होता है density का? Mass per unit volume. मतलब इसके कम Volume के अंदर बहुत ज्यादा मास स्टोर्ड है, इसके बराबर Volume के अंदर कम मास है, और इसके बराबर Volume के अंदर और कम है। मतलब अगर मैं इस कंटेनर के अंदर छोटे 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 पेबल्स भर दूं तो ये बहुत भारी हो जाएगा। अगर इसके अंदर मैंने liquid भरा है तो ये कम भारी है, और अगर इसके अंदर gas भर दूंगा तो ये और कम भारी होगा। तो यहाँ पे बेसिकली क्या है कि एक Volume के अंदर कितना मास कंटेन्ड है। ओके, अंडरस्टूड? यस। गढ़ा नहीं गाढ़ा। Density क्या होता है? Density is कि एक पर्टिकुलर जगह में, एक पर्टिकुलर जगह में कितना मास स्टोर्ड है, ठीक है, या कितने, अगर पॉपुलेशन density की बात करें तो कितने लोग स्टोर्ड हैं, अगर हेयर density की बात करें तो एक पर्टिकुलर गिर्थ में कितने number of strands of hair हैं, उसको बोलते हैं density. वेयर एज Viscosity होता है कि जब वो फ्लो कर रहा है, जब वो चीज़ फ्लो कर रही है तो वो आसानी से फ्लो करती है या दिक्कत से फ्लो करती है, ठीक है। अगर दिक्कत से फ्लो करती है तो that will be more viscous, अगर आसानी से फ्लो करती है that will be less viscous. Same particle मतलब सेम नंबर, हाँ, तो हनी धीरे आएगा और वाटर तेज आएगा। Viscosity. अब हम पढ़ने जा रहे हैं चेंज ऑफ स्टेट या अब काइनेटिक थ्योरी तो आपने बहुत पहले से बार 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 हम नाम सुन ही रहे हैं, ठीक है। आज हम पढ़ने जा रहे हैं काइनेटिक थ्योरी से चेंज ऑफ स्टेट किस तरीके से रिलेटेड है, ठीक है। कल याद है हम लोगों ने एक डायग्राम बनाया था, आज आप में से किसी को ये डायग्राम अपनी कॉपी में बनाना चाहिए था, ये वाला। Very good, very good, very good. ये Solids, ये Gases, ठीक है। तो Solids के पार्टिकल जो होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ अपनी जगह पर वाइब्रेट कर सकते हैं। Solids के पार्टिकल सिर्फ और सिर्फ अपनी जगह पर वाइब्रेट कर सकते हैं, वो अपनी जगह को छोड़ के नहीं जा सकते, ठीक है। Liquids के पार्टिकल liquid के अंदर कहीं पे भी घूम सकते हैं, लेकिन liquid से बाहर नहीं निकल सकते, ठीक है। और Gases, Gases कहीं से कहीं पे भी जा सकती हैं, Gases की कोई बाउंड्री नहीं होती, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम Solids को हीट करेंगे तो वो किस में कन्वर्ट हो जाएँगे? Liquids में कन्वर्ट हो जाएँगे। और अगर हम Liquids को हीट करेंगे तो वो किस में कन्वर्ट हो जाएँगे? Gas में। अगर हम Gases को हीट करेंगे और प्रेशर कम कर दें, Gases को अगर हम कूल डाउन करेंगे और प्रेशर बढ़ा देंगे तो वो किस में कन्वर्ट हो जाएँगे? Liquids में। और Liquids में अगर प्रेशर लगाएँगे और कूल डाउन करेंगे तो वो किस में कन्वर्ट हो जाएँगे? Solids में। यस। अगर आपने, आपका क्वेश्चन है, अगर हमने एक gas को एक बलून के अंदर भर दिया, ठीक है, तो उसकी बाउंड्री फिक्स हो गई। बाउंड्री तो फिक्स हो गई, लेकिन जैसे gas को हम भरेंगे तो gas ऐसे करके एक जगह ऑक्यूपाई नहीं करेगी, इसके अंदर जितनी भी जगह होगी उसके अंदर वो पूरी की पूरी जगह ऑक्यूपाई कर लेगी। अगर liquid भरेंगे तो liquid बलून का चाहे कुछ भी Shape हो, जब हम उसमें liquid फिल करेंगे, पानी डालेंगे तो वो नीचे इधर आके बैठ जाएगा ना नीचे, और इसकी बाउंड्री एक बन जाएगी, इसके बाहर नहीं जाएगा। इसमें तो अंदर मूव करेंगे पार्टिकल्स, लेकिन इसके बाहर नहीं जाएँगे, ठीक है। लेकिन Gases क्या होगा, Gases इससे बाहर निकल के पूरे उसमें मूव करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। समझ आ गई बाउंड्री का क्या मतलब था, वो समझ में आ गया? ओके, यस, हाँ। पार्टिकल्स हम यहाँ पे उसकी बात नहीं कर रहे, हमने जो मोशन प्रोवाइड किया उसमें अंदर ही अंदर पार्टिकल्स की बात कर रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल ये है, अब इसके पार्टिकल्स आपको दिख नहीं रहे हैं, ठीक है, इसके पार्टिकल्स अंदर ही अंदर मूव कर रहे हैं इस तरीके से। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या होता है, ठीक है, अगर आपको समझना है कि पार्टिकल्स किस तरीके से मूव कर रहे हैं, सपोज यहाँ पे ना आप क्या करो, आप एक स्केल लो, ठीक है, और इसके ऊपर ना कैंडल्स लगा दो वैक्स से लगाकर, ठीक है, यहाँ पे एक कैंडल लगा दी, करा है कंडक्शन, ठीक है, और आप क्या करो यहाँ पे फायर लगा दो, एक एक गिरेगी एक साथ, पहले कौन सी गिरेगी, ये वाली, पहले ये वाली, तो ये आपको पता चल रहा है एक्चुअल में हीट यहाँ से यहाँ चल रही है, तो ये गिर गई, फिर हीट आगे बढ़ी, फिर ये गिर गई, फिर हीट, तो ये हीट आगे बढ़ कैसे रही है, इसके पार्टिकल्स क्या कर रहे हैं, इसके पार्टिकल्स वाइब्रेट कर रहे हैं, वाइब्रेट करके एनर्जी बगल वाले पार्टिकल को दे रहे हैं, फिर वापस अपनी जगह पे जा रहे हैं, फिर अपने बगल वाले पार्टिकल को दे रहे हैं, फिर वापस अपनी जगह पे जा रहे हैं, फिर अपने बगल वाले पार्टिकल को दे रहे हैं, फिर वापस अपनी जगह पे जा।
हीट मैटर नहीं है, हीट एनर्जी है, it is conducted by particles जो कि मैटर है, ठीक है। Energy is conducted by particles और वो पार्टिकल मैटर है, ठीक है, जो उस एनर्जी को कंडक्ट कर रहा है आगे आगे आगे, ठीक है। हीट को कोई ना कोई मीडियम तो चाहिए ना ट्रैवल करने के, तो यहाँ पे समझ में आई बात? ओके, नाउ तो इससे पता चलता है कि पार्टिकल्स मूव कर रहे हैं। और अगर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसको हीट करता हूँ, इसको क्या करता हूँ, इसको हीट करता हूँ, हीट, और इसका प्रेशर रिड्यूस करता हूँ, हीट इंक्रीज करता हूँ और प्रेशर डिक्रीज करता हूँ, तो ये Solids किसमें कन्वर्ट हो जाएँगे, Liquids में। और हीट करता हूँ और प्रेशर डिक्रीज करता हूँ, तो ये, ये किसमें, इधर आ जाओ आप, तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये कन्वर्ट हो जाएगा Gases में, ठीक है। इसको अगर मैं कूल डाउन करता हूँ और क्या करता हूँ, प्रेशर इंक्रीज करता हूँ, तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, Liquids में। इसको भी कूल डाउन करता हूँ और इंक्रीज करता हूँ प्रेशर, डिक्रीज, हाँ इंक्रीज करता हूँ प्रेशर, तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, Solids में। ये जैसे एग्जैक्टली वुड का इग्निशन पॉइंट पहले आ जाता है उसके मेल्टिंग पॉइंट से, ठीक है, तो वुड जल जाती है पर पिघलती नहीं है। समझ में आई बात? तो जिनका इग्निशन पॉइंट ज्यादा होगा उन्हीं को हम मेल्ट कर पाएँगे या कूल कर पाएँगे, ठीक है ना, बात समझ में आई? पिछले क्लास एट्थ में कंबशन एंड फ्लेम एक चैप्टर था ना, तो वहाँ इग्निशन पॉइंट एक वर्ड पढ़ा था हमने, तो यहाँ पे वुड का इग्निशन पॉइंट का, इसलिए लकड़ी को जला के हम लोग गर्मी वो करते हैं, लकड़ी को हम लोग, अ, क्या कहते हैं, liquid में कन्वर्ट नहीं करते। Understood? Okay. Kinetic, uh, change of state and kinetic theory of matter. Change of state, अगर हम आइस को मेल्ट हीट देंगे तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, वाटर में कन्वर्ट हो जाएगी, और वाटर को और हीट देंगे तो वो वेपर में कन्वर्ट हो जाएगी, water vapour. Ice into water into steam, तो फ्लूइड बन गई ना, वाटर हो गया वो भी फ्लूइड है और फ्लूइड ही रहेगी। जब हम solid को से फ्लूइड में हो गई, फ्लूइड से solid में हो गई, ठीक है, ओके। तो यहाँ solid to liquid to liquid to gas.
What happens inside the matter during this change? अब मैं आपको बताता हूं अंदर की बात कि क्या हो रहा है matter के अंदर जब ये चेंज हो रहा है। तो Solids में ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, these are very strong, ठीक है, और पार्टिकल्स इस तरीके से बस वाइब्रेट कर रहे हैं, अपनी जगह पर वाइब्रेट कर रहे हैं। जब हम इनको हीट देते हैं तो ये पार्टिकल्स क्या होते हैं, एक दूसरे से इस तरीके से सेपरेट हो जाते हैं और फिर अब यहाँ पे मूव करना स्टार्ट कर देते हैं। ये किस में कन्वर्ट हो गए? liquid में। और जब और हीट देते हैं तो ये पार्टिकल और दूर हो गए और अब मूव करना स्टार्ट कर देते हैं। अब ये किस में कन्वर्ट हो गए? Gases में। तो देखो दो चीजें हो रही हैं, एक जब ये वाइब्रेट कर रहे हैं तो मैंने इसको हीट दी और तेज वाइब्रेट करने लग जाएगा, और तेज वाइब्रेट करने लग जाएगा, और तेज वाइब्रेट करने लग जाएगा जब मैं इसको हीट दे रहा हूँ। तो जब ये और तेज वाइब्रेट कर रहा है तो इसका क्या बढ़ेगा? टेम्परेचर। इसका क्या बढ़ेगा? टेम्परेचर, ठीक है। और जब ये इस तरीके से ऐसे करके सेपरेट हो रहा होगा तब इसका टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा, तब इसकी स्टेट चेंज हो रही होगी, तब इसकी स्टेट चेंज हो रही होगी। तो जब मैं किसी चीज को हीट प्रोवाइड करता हूं तो वो दो काम कर सकता है, या तो क्या कर सकता है, टेम्परेचर बढ़ा सकता है, और या फिर, या फिर अपनी स्टेट चेंज कर सकता है। तो दो काम कर सकता है हीट, या तो टेम्परेचर बढ़ा सकता है या तो स्टेट चेंज कर सकता है। जिस वक्त टेम्परेचर बढ़ रहा होगा उस वक्त स्टेट चेंज नहीं होगी, जिस वक्त स्टेट चेंज हो रही होगी उस वक्त टेम्परेचर चेंज नहीं होगा। आपने पढ़ा है ना, melting point of ice is, melting point of ice is zero degree Celsius, freezing point of water is zero degree Celsius. तो जीरो डिग्री सेल्सियस पे आइस solid में भी एग्जिस्ट कर सकती है, वाटर solid में भी एग्जिस्ट कर सकता है आइस के फॉर्म में, और वाटर liquid में भी एग्जिस्ट कर सकता है liquid के फॉर्म में। तो जीरो डिग्री सेल्सियस पे हो क्या रहा है, ये हो रहा है इंक्रीज या फिर ये हो रहा है, स्टेट चेंज हो रही है, ठीक है। और आइस माइनस टू डिग्री सेल्सियस पे भी हो सकती है, माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस पे भी हो सकती है, माइनस टेन डिग्री सेल्सियस पे भी हो सकती है। तो माइनस टेन डिग्री सेल्सियस वाली आइस को जब हम हीट करेंगे तो उसका क्या होगा, उसके पार्टिकल्स तेज वाइब्रेट करने लगेंगे, टेम्परेचर बढ़ेगा माइनस टेन से minus nine, minus eight, minus seven करते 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 जीरो, और फिर जीरो पे क्या हो जाएगा, उसकी स्टेट चेंज हो जाएगी। जब स्टेट चेंज हो रही होगी, जब आइस मेल्ट कर रही होगी, तो क्या उसका टेम्परेचर बढ़ रहा होगा? टेम्परेचर नहीं बढ़ रहा होगा। टेम्परेचर कितना रहेगा? टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस रहेगा। और फिर एक बार सारी की सारी आइस किसमें मेल्ट हो गई? वाटर में, तो अब फिर से क्या होगा, वाटर का टेम्परेचर इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा। जीरो डिग्री सेल्सियस से one degree Celsius, two degree Celsius, three degree Celsius, ऐसे बढ़ते बढ़ते कितना हो जाएगा, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। फिर हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे पार्टिकल्स जब बहुत तेज वाइब्रेट कर रहे होंगे, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे अब क्या होना स्टार्ट हो जाएगा, हंड्रेड स्टेट चेंज। अब किस में कन्वर्ट हो जाएगा, स्टीम में। जब स्टीम में कन्वर्ट हो रहा होगा तो क्या टेम्परेचर चेंज होगा? नहीं। फिर जब सारी की सारी स्टीम में कन्वर्ट हो जाएगा पानी, तो फिर temperature hundred one degree Celsius, hundred two degree Celsius, इस तरीके से बढ़ना स्टार्ट।
फ्रीज होने का भी जीरो डिग्री से मेल्ट होगा, और अगर उसे ठंडा कर देंगे तो फ्रीज हो जाएगा। नहीं, वही तो मैंने बोला, जब तक सारी की सारी आइस मेल्ट होके पानी में कन्वर्ट नहीं हो जाती तब तक उसका टेम्परेचर वन नहीं होगा। हम हीट तो दे रहे हैं लेकिन टेम्परेचर कांस्टेंट, हम हीट तो दे रहे हैं लेकिन टेम्परेचर कांस्टेंट। तो उस वक्त क्या हो रहा है, उस वक्त टेम्परेचर इंक्रीज नहीं हो रहा, उस वक्त क्या हो रहा है, ये स्टेट चेंज कर रहा है। हम्म, जब तक सारी की सारी आइस मेल्ट नहीं हो जाती, जब तक सारी की सा-, आपने एक आइस ली, ठीक है, उसका temperature suppose minus five degree Celsius है, आपने उसको रूम में रख दिया जहाँ पे गर्मी है, रूम टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है। अब वो आइस में आइस क्या करेगी, गर्म होना स्टार्ट करेगी, माइनस फाइव से minus four, minus three, minus two, minus one, zero. अब जीरो पे आ गए। अब आप इस फर्दर देखोगे तो इसका टेम्परेचर बढ़ना बंद हो जाएगा। अब ये आइस पिघलना शुरू हो जाएगी, ठीक है, फिर पिघलेगी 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 पिघलेगी, जब तक सारी आइस पिघल नहीं जाती तब तक इसका टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस ही रहेगा, और जब सारी आइस पिघल जाएगी तब इसका टेम्परेचर फिर वन टू थ्री ऐसे बढ़ना स्टार्ट। अभी आज की क्लास में सारे आंसर्स मिल जाएंगे, ठीक है, आज की क्लास में सारे आंसर, पहले क्वेश्चन तो समझ लो पूछा किस तरीके से जाएगा, फिर समझ में आएगा कि आंसर्स किस तरीके से। हाँ, साथ में गर्म कर रहे हैं साथ में ठंडा कर रहे हैं, मतलब नेट हीट देखेंगे ना हम कि नेट हम उसको गर्म कर रहे हैं या ठंडा कर रहे हैं। सपोज हम दस जूल हीट दे रहे हैं और आठ जूल हीट ले रहे हैं, ठंडा कर रहे हैं, तो दो जूल से हम गर्म कर रहे हैं, मतलब फिर तो हम नेट चेंज देखेंगे ना, ठीक है। तो इसका कोई लॉजिक नहीं है कि साथ में गर्म कर रहे हैं साथ में ठंडा कर रहे हैं, नेट चेंज क्या हो रहा है, आर we warming it और आर we cooling it, ठीक है, okay. What happens inside the matter during this change, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, during this change is the particles vibrating more fastly या फिर particles are separating from each other, separating from each other, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, the intermolecular force of attraction is getting weakened, intermolecular force of attraction is getting weakened. बात समझ में आ गई, अंडरस्टूड ना एवरीवन? तो यहाँ पे what happens to the particles of matter, how does the change of state take place, what happens to the particles of matter, they are moving apart, ठीक है। How does the change of state take place, because force of attraction is getting reduced. तो यहाँ पे the phase change और state of a matter can change when the temperature changes. Each addition of energy creates a change in state. देखो यहाँ पे solids converting into liquids, converting into gases, जब हम एनर्जी सप्लाई कर रहे हैं तो Solids के पास सबसे ज्यादा एनर्जी होती है, सबसे कम एनर्जी होती है।
कम, सबसे कम एनर्जी। Solids को जब हम और एनर्जी देते हैं तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं? liquid में। और एनर्जी देते हैं तो किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं? Gases में। Solids get converted into liquids and liquids get converted into gases. समझ आ गई बात? Okay. As the temperature rises matter moves to a more active state. More active state का मतलब क्या हो गया? मोर एनर्जेटिक स्टेट, ठीक है, हाँ, okay. The kinetic, the change in state of matter is governed by kinetic theory of matter. The space between the particles, the force of attraction between the particles and the kinetic energy of the particles. तो अगर मैं आपसे बोलता हूं कि जब हम हीट देते हैं तो space between the particles increase और डिक्रीज? जब हम हीट देते हैं तो space between the particle increases और decreases? Increases. The force of attraction between the particle increases और डिक्रीजेस? डिक्रीजेस, कम होती है, दूर चले जाते हैं तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम हो जाती है। And kinetic energy of the particle increases और डिक्रीजेस? काइनेटिक एनर्जी किस पे डिपेंड करती है? टेम्परेचर पे। तो kinetic energy of the particle increases. जैसे जैसे हम एनर्जी सप्लाई करते हैं काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होती है। तो जब हम एन-, जब हम हीट देते हैं तो स्पेस बढ़ती है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होता है और kinetic energy of the particle बढ़ती है, इंक्रीज होती है। बात समझ में आ गई? अंडरस्टूड? ओके। solid के बीच में स्पेसेस देख रहे हो कम है। जब हम इसको हीट करेंगे तो particles are very much close to each other as temperature rises. जब हमने इसको हीट कर दिया तो it turns into liquid and particles move away from each other. Particles दूर दूर शिफ्ट हो गए solid से liquid में कन्वर्ट होने। और जब हम और टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो ये gas में कन्वर्ट हो गया, तो ये gas में कन्वर्ट हो जाएगा तो क्या होगा, ये और दूर दूर मूव कर जाएंगे, इनकी स्पेस और कम हो जाएगी, फो-, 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 और बढ़ जाएगी और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और कम हो जाएगी। फर्स्ट प्लेस पे आइस को हीट किया था। समझ में आ गई बात? ओके, तो अब हम पढ़ने जा रहे हैं टेम्परेचर स्केल और वापस से हम इस टॉपिक पर आएंगे जो अभी हमने थोड़ा सा पढ़ा है, इस पे हम वापस से आएंगे। मैंने आपको दो तरीके के टेम्परेचर स्केल पढ़ा दिए, कौन कौन से? केल्विन और डिग्री सेल्सियस, और एक और आपको पता है क्या होता है, डिग्री फ़ारेनहाइट। तो तीन स्केल है हमारे सिलेबस में, कौन कौन से? एक केल्विन स्केल, एक डिग्री सेल्सियस और एक डिग्री फ़ारेनहाइट।
अब आप अपनी कॉपी निकालिए और उसमें फॉर्मूला लिखिए कन्वर्जन का, ठीक है, कन्वर्जन का फॉर्मूला लिखिए। डिग्री सेल्सियस प्लस 273 अगर हम करेंगे तो वो केल्विन। घर में कौन सा जो आपका थर्मोमीटर आप, आ, मैं, आप सेल्सियस में भी होता है, फ़ारेनहाइट में भी होता है, एक ही उसमें दोनों। जो हम बोलते हैं बुखार 100 है, 101 है, वो फ़ारेनहाइट होता है, ठीक है। हाँ, उसमें दोनों ही रीडिंग्स होती हैं वैसे। हाँ, तो डिग्री सेल्सियस में अगर हम 273 ऐड कर देंगे तो क्या बन जाएगा, केल्विन। और सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में C by five is equal to F minus thirty two divide by nine, तो यहाँ पे आ जाएगा, हाँ ये 9 है। जी का कोई लॉजिक भी तो होना चाहिए यहाँ पर। C by five is equal to F minus thirty two by nine. तो अगर आपको मैं देता हूँ फ़ारेनहाइट में कोई वैल्यू, ठीक है, और आपको सेल्सियस में कैलकुलेट करनी है, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे वो वैल्यू डाल देंगे और फिर ये वाली वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे। अगर मैंने आपको सेल्सियस में कोई वैल्यू दी और आपको केल्विन में निकालनी है तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे वो वैल्यू डाल देंगे और यहाँ पे निकाल लेंगे। और अगर मैं आपको फ़ारेनहाइट में देता हूँ और केल्विन में पूछता हूँ तो क्या करेंगे आप, फ़ारेनहाइट में देता हूँ और केल्विन में पूछता हूँ तो पहले सेल्सियस निकालोगे, सेल्सियस निकाल के इसमें रखोगे और फिर यहाँ से निकालोगे। समझ आई बात? तो पहले इससे सेल्सियस निकालोगे, सेल्सियस से केल्विन निकालोगे। बात समझ में आ गई? अंडरस्टूड? रूम टेम्परेचर कितना होता है? 27 डिग्री सेल्सियस, 25 या 27? चलो 27 ले लेते हैं, लेकिन स्टैंडर्ड रूम टेम्परेचर जो होता है वो हम 25 डिग्री सेल्सियस ही लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम आज अभी मान लेते हैं 27 डिग्री सेल्सियस होता है रूम टेम्परेचर। आप 27 डिग्री सेल्सियस को, 27 डिग्री सेल्सियस को केल्विन में कन्वर्ट करो और 27 डिग्री सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करो। हम्म, और फ़ारेनहाइट में भी करो, करो, ऐसे ओरली करने की जरूरत नहीं है। लावण्या पेन, हाँ हाँ, सबका 300 आ गया, 300। यहाँ पे 27 रखो, ठीक है, प्लस 273 केल्विन में आंसर आ जाएगा। हाँ तो आपने रखा तो ये केल्विन कितना आ गया, K is equal to degree Celsius में तो मैंने ही दिया है आपको, फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट वो निकालना है, करो जतिन, ठीक है कंफर्म। तो यहाँ पे सबका केल्विन में तो आ गया 300। तो यहाँ पे केल्विन हमें कैलकुलेट करना है, यहाँ पे क्या रखेंगे 27 प्लस 273, तो केल्विन में कितना आ जाएगा, केल्विन में आ जाएगा 300 kelvin, 300 kelvin. Okay okay, now आपको फ़ारेनहाइट कैलकुलेट करना है, तो फ़ारेनहाइट में यहाँ पे क्या रखेंगे, यहाँ पे 27 रखेंगे, ठीक है, divide by 5 is equal to F minus 32 divide by 9, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, टू जीरो, तो ये फाइव फोर ज़ा twenty into nine is equal to F minus thirty two. तो यहाँ पे नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, नाइन फाइव ज़ा forty five, forty six, forty seven, forty eight plus thirty two is equal to F. तो यहाँ पे एफ कितना आ जाएगा, एफ आ जाएगा point six eight nine ten four five six seven eight, eighty point six degree Fahrenheit. आया था किसी का? Four hundred three by five calculate करिए ना, मुझसे क्यों पूछ रही हैं? एट ज़ा फोर्टी जीरो, ये ही आ रहा है, सही नहीं है जब तक डेसिमल में नहीं निकाला। ओके ओके, आप लोग क्लास एट्थ में बोलते रहते थे ना कि मैम ने न्यूमेरिकल्स कराए हैं ये, अब Class 9th में आपको पता चलेगा न्यूमेरिकल्स कितने आते हैं।
हाँ तो वही तो, अब टाइम पास नहीं होगा ना, अब एक्चुअल के न्यूमेरिकल्स आएंगे। ये भी टाइम पास ही है जो हम कर रहे हैं, ये भी डिफिकल्ट नहीं है। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट अभी पता चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखिए, convert, convert 100 degree Fahrenheit into Celsius and Kelvin. Fahrenheit, 100 degree Fahrenheit, 100 degree Fahrenheit into Celsius and Kelvin. हाँ करिए, वेरी गुड, करिए। हाँ डेसिमल में करना है। पिछले वाले क्वेश्चन में क्या गलती हुई थी समझ में आ गई? क्या नहीं किया? नहीं नहीं गड़बड़ तो नहीं होनी चाहिए। 27 इंटू 9 करके डिवाइड बाय 5 भी कर सकते थे, मिस्टेक कर दी होगी। हाँ वो आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं। आया? ये तो सिक्स्थ ग्रेड की मैथ्स चाहिए इसको कैलकुलेट करने के लिए, ना नाइन्थ ना एट्थ, ठीक है ना। तो यहाँ पे 68 into 5 divide by 9, eight five ज़ा फोर्टी, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थ्री फोर्टी डिवाइड बाय नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, तो ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ पे आ गया सेवन जीरो नाइन सिक्स ज़ा नाइन सिक्स ज़ा सेवन ज़ा नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, तो नाइन सेवन ज़ा डालेंगे, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री, राइट, और ये सेवन जीरो, तो यहाँ पे आ गया सेवन फिर से, तो यहाँ पे आ जाएगा seven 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 and so on. तो हम यहाँ पे डाल देंगे, अगर इसको लगभग डालना है तो थर्टी एट, हाँ ठीक है, थर्टी सेवन पॉइंट सेवन बार भी डाल सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, ठीक है, अंडरस्टूड, अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू, ठीक है। अब इसको जल्दी से कन्वर्ट करना है किसमें, केल्विन में, कुछ भी केल्विन्स, हाँ हाँ, two seventy three plus thirty eight is equal to three hundred eleven kelvin. तो हंड्रेड डिग्री फ़ारेनहाइट कितना हो जाता है, थ्री हंड्रेड इलेवन केल्विन अप्रोक्सीमेटली, और थर्टी एट डिग्री सेल्सियस। बात समझ में आ रही है, यस और नो? एक और, ठीक है, वेरी गुड। नहीं, पॉइंट फाइव कैसे आ सकता है, पॉइंट सेवन आएगा या तो, ठीक है। Next, at what temperature, at what temperature does Celsius and Fahrenheit scale have same value? At what temperature does Celsius and Fahrenheit scale have same value? लिखो क्वेश्चन। अरे दोनों का सेम होगा ना। At a temperature on which Celsius scale and Fahrenheit scale have same value, मतलब जैसे five degree Celsius is equal to five degree Fahrenheit, कुछ ऐसा। नो, ये आपको तुक्के नहीं लगाने, ठीक है, आपको सॉल्व करना है। नो, अब जिसको मार खानी है सिर्फ वही बात करेगा।
यस करेक्ट। देखो कैसे करेंगे, C by five is equal to F minus thirty two by nine. तो यहाँ पे क्या होगा, ये दोनों वैल्यूज तो सेम है, तो आप इसको सी लिख लो, एफ लिख लो, एक्स लिख लो, कुछ भी लिख लो। तो यहाँ पे सी की जगह भी एक्स डाल देंगे और यहाँ पे एफ की जगह भी एक्स डाल देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा nine x is equal to five x minus five to ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, वन सिक्सटी। तो ये आ जाएगा four x is equal to minus one sixty, x is equal to minus forty. Minus forty degree Celsius minus forty degree Fahrenheit के बराबर। Minus forty degree Celsius is equal to minus forty degree Fahrenheit. हाँ जी, फाइनल्स का क्या करना है, मिल जाएगा। हाँ, आपको बेसिक्स यही रहेंगे, पेपर चाहे कुछ भी हो जाए, पेपर चाहे ऑब्जेक्टिव हो जाए, चाहे सब्जेक्टिव हो जाए, चाहे फोर एट्टी मार्क्स का पेपर अगर होगा तो उसमें साइंस, मैथ्स और एसएसटी आएगी ना, राइट, I know. Okay, तो यहाँ पर इस तरीके से हम कन्वर्ट करते हैं from one temperature scale to another temperature scale, ठीक है। आप लोगों का होमवर्क लिखिए, होमवर्क कन्वर्ट, हाँ माथे पे लिख लो, ठीक है, उल्टा वो भी तो शीशे में देखोगे तो याद आ जाएगा।
ठीक है, आपको कन्वर्ट करना है जीरो डिग्री सेल्सियस बाकी दोनों में, है ना, फ़ारेनहाइट एंड केल्विन में। आपको कन्वर्ट करना है hundred degree, hundred kelvin into degree Celsius में एंड फ़ारेनहाइट में, ठीक है। एंड आपको कन्वर्ट करना है two hundred and twelve degree Fahrenheit into degree Celsius and kelvin. Okay, okay, understood, ये समझ आया? यस, क्योंकि इनका स्टेप साइज सेम नहीं है। मतलब सपोज मैं यहाँ पे चल रहा हूँ, मैं इतने बड़े स्टेप्स लेके चल रहा हूँ, आप यहाँ पे चल रहे हो, आप इतने बड़े स्टेप्स लेके चल रहे हो, ठीक है। तो और आप वहाँ से कहीं से चलना स्टार्ट करते हो, ठीक है, मैं कहीं से चलना स्टार्ट करता हूँ, आप कहीं से चलना स्टार्ट करते हो, तो कहीं ना कहीं जाके हम दोनों बराबर हो जाएँगे ना, उसके बाद मैं आगे निकल जाऊँगा, आप पीछे रह जाओगे। तो ऐसे ये भी है, जो डिग्री सेल्सियस है वो, वो बड़ा स्टेप साइज है और जो डिग्री फ़ारेनहाइट है वो छोटा स्टेप साइज है, ठीक है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं आके हम बराबर हो जाते हैं दोनों पे, वो होता है माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस। और केल्विन और सेल्सियस कभी मिल नहीं सकते क्योंकि दोनों का स्टेप साइज सेम होता है। यहाँ पे देखते हैं ना, हम प्लस टू सेवेंटी थ्री करते हैं तो हमेशा जो केल्विन होगा वो उससे हमेशा टू सेवेंटी थ्री आगे रहेगा। टेम्परेचर ही तो है सेल्सियस और फ़ारेनहाइट, और क्या है। माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस पे इसका टेम्परेचर और ये सेम हो जाएगा, टेम्परेचर सेम हो जाएगा माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस पे degree Celsius and kelvin. Yes, एक बार इसको क्लोज कर दूं, ठीक है, इसको क्लोज कर, ओके, तो that you have understood this, right? Okay.